Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favourite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी free of cost. Animal kingdom हम लोग पढ़ रहे थे और animal kingdom के अंदर मैं काफी सारे फाइलम्स आपको पढ़ा चुकी हूँ। Phylum Porifera, phylum Coelenterata and phylum Ctenophora complete कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं animal kingdom के अंदर phylum Platyhelminthes, ठीक है। अब ये phylum Platyhelminthes के अंदर क्या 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 पढ़ना है, ये जो इमेजेस आपको दिखाई दे रही हैं ये कैसी दिखाई दे रही हैं मैम? ये तो बहुत चिपटी चिपटी सी नजर आ रही है, एकदम बोलता है ना, एकदम फ्लैट नजर आ रही हैं, ठीक है, बिल्कुल चपट नजर आ रही है मैम ये इमेजेस हमें। तो ये जो फ्लैट इमेजेस आपको नजर आ रही हैं ये इसलिए नजर आ रही हैं क्योंकि इस फाइलम के अंदर आने वाले सारे ही ऑर्गेनिजम्स को कहा जाता है क्या? फ्लैट वॉर्म्स। क्या कहा जाता है? फ्लैट वॉर्म्स कहा जाता है। दिख रहे हैं फ्लैट, दिख रहे हैं बिल्कुल फ्लैट, बिल्कुल पेपर जैसे फ्लैट ऑर्गेनिजम्स नजर आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं मैम, बिल्कुल आ रहे हैं। बस इन्हीं के बारे में पढ़ना है, इन्हीं के बारे में पढ़ना है। <coughs> एक सेकेंड, <coughs> ओके चलो स्टार्ट करते हैं। हो गई है शुभ शुरुआत, राइट, <laughs> खांसी के साथ। अब देखते हैं नेक्स्ट phylum Platyhelminthes का मैं आपको पूरा ओवरव्यू दे देती हूँ कि हम कैसे पढ़ने वाले हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं जैसा कि सारे फाइलम में हम कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसके <coughs> सबसे पहले पढ़ेंगे हम इसके जनरल कैरेक्टर्स जैसे कि बॉडी फॉर्म, सिमेट्री और जर्म लेयर्स के बारे में। फिर पढ़ेंगे हम इसका level of organisation, body cavity के बारे में, skeleton and excretory system. Excretory system इसका मैं क्यों पढ़ा रही हूँ, इससे पहले नहीं पढ़ाया, क्योंकि भाई इसमें पाई जाती है कुछ इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ सेल्स, ठीक है, फ्लेम सेल्स जो इनके एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इससे क्वेश्चंस आते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम भी पढ़ना है। ओके, नेक्स्ट आप पढ़ोगे फिर कैसे पढ़ रहे हैं हम, यूनिक फीचर्स पढ़ते ही हैं, एडवांसमेंट अपन फीचर पढ़ते ही हैं, तो यूनिक फीचर्स पढ़ेंगे, पढ़ेंगे एडवांसमेंट ओवर द निडेरियंस, ठीक है, टीनोफोरा, निडेरियन से इनकी एडवांस एडवांसमेंट क्या है, क्यों ये उनसे ज्यादा एडवांस है, उसके बाद इनका क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है, किन किन क्लासेस में इन्हें डिवाइड किया गया है, और क्लासिफिकेशन में एग्जांपल्स को देखने के बाद हम आ जाते हैं ncert रीडिंग के ऊपर। यही हमारा फॉर्मेट है जिसके ऊपर हम पढ़ते आ रहे हैं, ये ncert के डायग्राम से। ओके चलो, इस तरह से आपको ये पूरा phylum Platyhelminthes पढ़ना है। स्टार्ट कर दूं मैं, कोई दिक्कत किसी को? चलो फटाफट से रेडी हो जाओ, बिल्कुल अपना नोटबुक, पेन, पेंसिल, ncert सब कुछ लेकर, हाईलाइटर जरूर होना चाहिए, ठीक है, सब कुछ रेडी होना चाहिए। स्टार्ट करते हैं हम phylum Platyhelminthes को पढ़ना। सबसे पहले देखेंगे क्या, सबसे पहले मैम कलर ले लेते हैं। सबसे पहले तो मैम कलर ले लेते हैं, एक हो गया हमारा ब्लू और एक हो गया हमारा पिंक, ठीक है।
ये हो गया, चलो डन। अब स्टार्ट करते हैं। See, the phylum Platyhelminthes includes the flat worms. यही तो कहा था मैंने, सारे फ्लैट फ्लैट वॉर्म्स इसके अंदर आते हैं। ओके, थोड़ा मैं आराम से पढ़ाऊंगी आज क्योंकि आपको दिख ही रहा है कि क्यों, है ना। मैम सुनाई दे रहा है, दिख नहीं रहा, सुनाई दे रहा है, <coughs> दिखाई भी दे रहा है, खांसती हुई दिख रही हो ना। ओके, तो भाई they are the most primitive bilateral animals. इससे पहले देखो आपने देखा सब में रेडियल सिमेट्री थी, ठीक है, बायलैटरल सिमेट्री कहीं नहीं आई। बायलैटरल जैसी सिमेट्री आई थी तो भी वो बाय रेडियल थी, बायलैटरल नहीं थी कंप्लीट, ठीक। किसकी बात कर रही हूं मैं, याद है ना, सीलेंट्रेट की बात कर रही हूँ। अब देखो यहाँ पर ये कंप्लीटली बायलैटरल एनिमल्स हैं भाई, और सबसे प्रिमिटिव वाले, ठीक है, सबसे प्रिमिटिव वाले क्यों? क्योंकि सबसे पहले बायलैटरल सिमेट्री इन्हीं में देखी गई। बायलैटरल सिमेट्री इससे पहले नहीं देखी गई, किसमें देखी गई? प्लेटेहेल्मिन्थ्स में, फ्लैट वॉर्म्स में। इसलिए they are the most primitive bilateral symmetry वाले ऑर्गेनिजम्स। याद रहेगा, याद रहेगा ना। अब आगे देखो, they show the following characteristics. इनके अंदर ये कुछ कैरेक्टर्स दिखाई देते हैं जो आप पढ़ने वाले हो, पढ़ लेते हैं, आ जाओ। <coughs> मोस्ट प्रिमिटिव बायलैटरल एनिमल्स वाली चीज को मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया। ये छोटू कैसे हो गया, आ जाओ। बॉडी फॉर्म की बात हम कर रहे हैं भाई, बॉडी फॉर्म इनका कैसा होता है? तो the body is soft and dorsoventrally flattened, ठीक है, बॉडी इनकी सॉफ्ट होती है और कैसी होती है? Dorsoventrally, dorsal side ventral side दोनों साइड से ही फ्लैटेंड बॉडी इनकी होती है, ठीक है, पूरी तरीके से फ्लैटेंड बॉडी होती है, इसीलिए इनको फ्लैट वॉर्म्स कहा जा रहा है। तो भाई फ्लैट वॉर्म्स कहा जा रहा है, बॉडी है सॉफ्ट और कैसी है? Flattened body, dorsoventrally flattened body. It may be leaf like, ribbon like और it is without the segmentation. <clears throat> Okay, इनकी जो बॉडी है वो एक बिल्कुल लीफ के जैसी भी हो सकती है, रिबन के जैसी भी हो सकती है, या फिर ऐसी भी हो सकती है कि उसमें कोई सेगमेंटेशन ही ना हो, ठीक है। अब ये जो लीफ और रिबन जैसी बॉडी की बात चल रही है ना, ये देखो यहाँ पर, ये देखो कैसी रिबन जैसी बॉडी दिख रही है आपको, ये देखो दिख रही है रिबन जैसी बॉडी, ये देखो ये दिख रही है लीफ जैसी बॉडी, है ना, बिल्कुल सिंपल सी flattened body, leaf like body या रिबन लाइक बॉडी। ये देखो रिबन की तरह, रिबन होता है ना इस तरीके से फोल्ड, ये देखो कितनी कितनी फ्लैट और कितनी बिल्कुल थिन सी इनकी बॉडी है, राइट। ऐसा लग रहा है कोई एक लेयर है बस, पर ये इनकी सिर्फ लेयर नहीं, ये पूरी की पूरी बॉडी है, ये पूरी इनकी बॉडी है। ओके, <coughs> ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। See, it may be leaf like, ribbon like and it is without segmentation. और ये सेगमेंटेशन के बिना होती है भाई, इसमें कोई सेगमेंटेशन नहीं होता है ना। सेगमेंटेशन मैंने आपको पढ़ाया है ना, क्या होता है, जब बॉडी को आप बहुत सारे, ठीक है, जब बॉडी में क्या हो ऐसा लगे कि बहुत सारे बहुत सारे सेगमेंट्स को मिला के ये बॉडी बनी है, और जब उसमें ऑर्गन्स का क्या हो, कम से कम, अ, एक या दो ऑर्गन तो ऐसे हो जो कि रिपीटेडली रिपीटेडली बहुत सारे सेगमेंट्स में हो, अ, अटैच हो, है ना, तो इस तरह का सेगमेंटेशन होता है, उसको सेगमेंटेशन कहते हैं। इनके अंदर वो नहीं है, ओके, इनमें वो नहीं है। ये मत याद रख लेना कि सेगमेंटेशन की बात हुई थी तो इनमें है, हम बात कर रहे हैं कि इनके पास सेगमेंटेशन नहीं है। ओके, नेक्स्ट हम देख रहे हैं क्या, सिमेट्री। अरे यार आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। नेक्स्ट हम देख रहे हैं क्या, अरे भाई ब्लू, हाँ, नेक्स्ट हम देखेंगे सिमेट्री। सिमेट्री की मैं बात अगर करूं तो the symmetry is bilateral in flatworms. Flatworms में सिमेट्री कैसी होती है, बायलैटरल सिमेट्री होती है। कैसी होती है फ्लैटवॉर्म्स में सिमेट्री? बायलैटरल होती है। अभी तो देखा यार बायलैटरल होते हैं, है ना। नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं कैरेक्टर की, जर्म लेयर्स की, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टर कौन सा डील करेंगे, जर्म लेयर्स को। जर्म लेयर्स के बारे में अगर हम देखें तो the third primary germ layer the mesoderm, ठीक है, तीसरी जो प्राइमरी जर्म लेयर इनकी होती है, प्राइमरी जर्म लेयर क्यों कह रहे हैं इसको, क्यों कह रहे हैं बताओ, जल्दी बताओ। The mesoderm has appeared between the ectoderm and endoderm. This makes the flatworms triploblastic animals. देखो ध्यान से सुनो, the third primary germ layer, ठीक है, जो जर्म लेयर्स होती है मेन, ठीक है, प्राइमरी जर्म लेयर्स तीन होती है, राइट। पढ़ाया है मैंने आपको, अगर नहीं याद है तो एक बार फिर से देख लो। तीन प्राइमरी जर्म लेयर्स होती हैं। सबसे पहली होती है, सबसे पहली होती है एक्टोडर्म, फिर होती है एंडोडर्म, और फिर आती है उसके बाद इन दोनों के बीच में मीजोडर्म, ठीक है। लेकिन पहले कौन सी आती है, एक्टो, दूसरी कौन सी आती है, एंडो, तीसरी फिर बीच में डेवलप होती है दोनों के कौन सी, मीजो। तो अभी तक आप जितने भी फाइलम पढ़ रहे थे, पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, सब में आपने देखा कि बस ये दो जर्म लेयर थी, एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म, ठीक है। अब यहाँ पर मिडिल वाली तीसरी प्राइमरी लेयर भी, जर्म लेयर भी डेवलप हो रही है, ओके। इनके पास तीसरी प्राइमरी लेयर भी डेवलप हो रही है जिसका नाम है क्या, मीजोडर्म, ठीक है। अब क्योंकि इनके पास तीनों लेयर हो जाएंगी, तीनों जर्म लेयर्स हो जाएंगी, तो ये किस तरह के ऑर्गेनिजम्स कहलाएंगे, they will be called as triploblastic organisms और triploblastic animals because they have all the three primary germ layers, ectoderm, endoderm and mesoderm in between the both ecto and endo. यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। बहुत आराम से बता रही हूं मैं, कुछ भी स्पीड में हम नहीं चल रहे हैं, बहुत आराम से पढ़ रहे हैं।
बहुत ज्यादा कुछ इसके अंदर आपको पढ़ना भी नहीं है, बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, ठीक है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अगर हम बात करें तो there are definite organ systems, ठीक है। इनके पास भाई कुछ डेफिनेट ऑर्गन सिस्टम्स हैं, मतलब इनका लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या हो गया, organ system level of organisation है, ठीक है। क्या है, organ system level of organisation इनके अंदर पाया जा रहा है। डेफिनेट ऑर्गन सिस्टम्स कौन कौन से भाई, फ्लैटवर्म्स के अंदर डेफिनेट ऑर्गन सिस्टम्स पाए जा रहे हैं। ये क्या हो गया, organ system level of organisation है इनके अंदर। इससे पहले अगर आप देख रहे थे तो आपको सिर्फ टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मिला था, right. Porifera, Coelenterata and Ctenophora के अंदर आपको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन मिला था, यहाँ आपको organ system level of organisation मिल रहा है, याद रखना। <clears throat> अब देखो बॉडी कैविटी की अपन बात करते हैं, ठीक है। किसकी बात करते हैं, body cavity. Level of organisation के बाद बॉडी कैविटी, ठीक। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन याद रखना बेटा, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी आ चुका है यहाँ पर, <coughs> organ system level of organisation भी आ चुका है यहाँ पर, ये दोनों चीजें याद रखना, ठीक है। ये दोनों चीजें जो है वो बिल्कुल हाईली एडवांस्ड वाली हैं, ओके। इससे ज्यादा एडवांस हो सकता है क्या, ऑर्गन सिस्टम से भी ऊपर जा सकते हो कि आपके अंदर भी तो ऑर्गन सिस्टम लेवल ही है, ठीक। तो ये कहां से स्टार्ट हुआ ये याद रखना पड़ेगा। ट्रिप्लोब्लास्टिक और ऑर्गन सिस्टम याद रखना। Body cavity, the organ systems are packed in a characteristic connective tissue. जो ऑर्गन सिस्टम्स हैं वो एक कैरेक्टरिस्टिक कनेक्टिव टिश्यू से पैक्ड होते हैं। इसका मतलब क्या है, वो है कौन सा, किसकी बात कर रहे हैं, पैरेन्काइमा की बात कर रहे हैं। ये कुछ चीजें जो मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रही हूँ ना, ये मैं आपको कलरफुल बनाने के लिए नहीं कर रही हूँ चीजें, ये इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। ऑर्गन सिस्टम लेवल इंपॉर्टेंट है, ट्रिप्लोब्लास्टिक इनका होना इंपॉर्टेंट है, बायलेटरल सिमेट्री इनके पास पाई जाना इंपॉर्टेंट है, इनके अंदर पैरेन्काइमा का होना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चीजें इंपॉर्टेंट है इसीलिए यहाँ मार्क की जा रही हैं, तो आपको भी करनी पड़ेंगी। The latter consist of large irregular cells, इनमें पाई जाती हैं कैसी, काफी लार्ज और irregular cells. The branching processes from which form a network with fluid filled spaces in between. There is no body cavity और सीलोम, इनके पास कोई बॉडी कैविटी नहीं है, कोई सीलोम नहीं है, ओके। तो दे आर ऑल्सो, अभी ऑल्सो क्यों बोल रहे हो मैम, क्योंकि पहले वाले भी एसिलोमेट्स थे, उनके पास भी कोई बॉडी कैविटी, कोई सीलोम नहीं था, तो they are also the acoelomates. ये भी कैसे हैं, एसिलोमेट्स हैं, इनके पास बॉडी कैविटी नहीं है, इनके पास सीलोम नहीं है। क्लियर है इतनी बात? इनके पास क्या पाया जाता है भाई, ब्रांचिंग जो है उसमें काफी नेटवर्क पाए जाते हैं, ठीक है। The branching processes from which form a network with fluid filled spaces in between. अब ये जो फ्लूइड फिल्ड स्पेसेस हो रही है इनके बारे में मैं आपको, ठीक है। बॉडी कैविटी की बात यहां तक क्लियर हुई। पैरेन्काइमा इनमें पाया जा रहा है भाई, और क्या पाई जा रही है, इरेगुलर सेल्स पाई जा रही हैं, और सीलोम इनके पास नहीं है, सीलोम इनके पास नहीं है, याद रखना।
They are also the acoelomates. Next हम कैरेक्टर डिस्कस करेंगे इनका स्केलेटन के बारे में कि स्केलेटन इनका कैसा होता है। तो स्केलेटन इज लैकिंग, भाई स्केलेटन है ही नहीं, स्केलेटन है ही नहीं इनके पास, ठीक है। अगर स्केलेटन होता तो क्या इतनी फ्लैट बॉडी होना पॉसिबल हो पाता? बिल्कुल ये एक सिंगल लेयर की तरह है, एक टेप की तरह है, ठीक है, एक सिंगल लेयर, एक बिल्कुल फ्लैट वॉर्म इन्हें कहा, इन्हें कहा जा रहा है, राइट। तो इतनी फ्लैट बॉडी होना पॉसिबल नहीं होता अगर इनके पास स्केलेटन होता। तो skeleton is lacking. Turgidity of the fluid in the parenchymal, parenchymal meshes. देखो यहां पर ये जो फ्लूइड फिल्ड कैविटी की बात हो रही है, ठीक है, ये जो पैरेन्काइमा सेल्स इनके अंदर पाई जा रही हैं, लार्ज और इरेगुलर सेल्स पाई जा रही हैं जिनकी ब्रांचेस हैं और बीच-बीच में क्या है, एक नेटवर्क है जिसमें बिल्कुल proper full, uh, fluid filled cavity भरी हुई है। कैविटी है और उसके अंदर क्या भरा हुआ है, फ्लूइड भरा हुआ है। अब वो फ्लूइड क्यों भरा हुआ है, वो कैविटी क्यों है, ये देखो यहाँ पर बताया हुआ है कि वो क्यों भरा हुआ है, वो कैविटी क्यों बनी हुई है, ताकि ये जो फ्लूइड है ना, ये जो फ्लूइड है ये क्या करता है, turgidity, uh, turgidity of fluid in the parenchymal meshes maintains the form of the body, hydroskeleton इसे कहते हैं, ठीक है। ये जब टर्जिडिटी को मेंटेन करता है ये फ्लूइड अपनी, ठीक है, इसकी वजह से ये एक स्केलेटन, एक पूरी बॉडी का कुछ लिमिटेड, ठीक है, शेप को मेंटेन कर पाता है। अब इसको क्योंकि ये फ्लूइड से अपने शेप को मेंटेन कर रहा है, कोई स्केलेटन प्रेजेंट नहीं है, इसलिए इसे हाइड्रोस्केलेटन कहते हैं। इस तरह के स्केलेटन को क्या कहते हैं, हाइड्रोस्केलेटन कहते हैं, ठीक है। इस स्केलेटन को क्या कहते हैं, हाइड्रोस्केलेटन। क्यों? क्योंकि अपना स्केलेटल सिस्टम, अपनी बॉडी का शेप, अपनी बॉडी की टर्जिडिटी ये कैसे मेंटेन कर रहा है, इस फ्लूइड की हेल्प से कर रहा है, ठीक है, इस फ्लूइड की हेल्प से कर रहा है। ये टर्जिडिटी और फ्लूइड वर्ड याद रखना। इसकी बॉडी में पैरेन्काइमेटल सेल्स के बीच में, इरेगुलर सेल्स के बीच में फ्लूइड फिल्ड कैविटी पाई जाती है, जो अपनी टर्जिडिटी को मेंटेन करते हुए क्या बनाती है, हाइड्रोस्केलेटन, ठीक है, अपने बॉडी के फॉर्म को, अपने शेप को मेंटेन करके रखती है, और इस तरह के स्केलेटन को कहते हैं हाइड्रोस्केलेटन। क्या कहते हैं इस स्केलेटन को, हाइड्रोस्केलेटन। नेक्स्ट हम डील करने वाले हैं, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम के साथ, क्योंकि एक्सक्रीटरी सिस्टम में इनके में पाया जाता है एक बहुत ही अच्छी सी सेल्स, जिनके बारे में क्योंकि आपसे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए इतना अच्छा बोलना पड़ेगा इनको, ठीक है, क्योंकि पूछा जाता है इनके बारे में बहुत, इसके लिए कुछ अलग यूज करते हैं, रुक जाओ। फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं, कौन सी सेल्स की हम बात कर रहे हैं, फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं, और इन फ्लेम सेल्स के अलावा प्रोटोनेफ्रीडिया क्या है, ये कुछ टर्म्स हैं जो आपको पढ़ने हैं। चलो स्टार्ट करते हैं, ये कुछ टर्म्स हैं जो आपको पढ़ना है, चलो स्टार्ट करते हैं। See excretory system, the excretory system includes characteristic flame cells, ठीक है, फ्लेम सेल्स इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम में होती हैं, जिन्हें प्रोटोनेफ्रीडिया भी कह रहे हैं, leading into tubules that open out by one और मोर एक्सक्रीटरी पोर्स। अब ये जो फ्लेम सेल्स हैं ये कहाँ पहुंचती हैं भाई, कहाँ जाके रीच करती हैं, इसके लिए कुछ यूज करना पड़ेगा अच्छा सा।
<clears throat> सी यहाँ पर ये जो आपको सारे स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं, ये सारे स्ट्रक्चर्स क्या हैं? एट लास्ट ट्यूब्यूल के बिल्कुल एंड में ये जो स्ट्रक्चर्स आपको नजर आ रहे हैं ये क्या है? They are the flame cells. ये सब, ये सब जो आपको नजर आ रहे हैं ये क्या है? They are the flame cells. Okay, these all are the flame cells. ये सब फ्लेम सेल्स हैं। अब इन फ्लेम सेल्स का फंक्शन क्या है? ये फ्लेम सेल्स क्या करेंगी? ये जितने भी मैंने बनाए हैं ये सारे क्या हैं? फ्लेम सेल्स हैं। अब इन फ्लेम सेल्स को ध्यान से समझना। इन फ्लेम सेल्स के बाद हम दूसरा कलर यूज करके इनको समझते हैं कि ये फ्लेम सेल्स जाके ओपन हो रही हैं कहाँ पर? ट्यूब्यूल्स में। ये ट्यूब्यूल्स दिख रहे हैं आपको, ये ट्यूब्यूल्स दिख रहे हैं आपको, ये ट्यूब्यूल्स दिख रहे हैं, राइट। हर एक फ्लेम सेल को देखो वो कहाँ पे किससे जाके एंड हो रही है भाई? ट्यूब्यूल्स पे जाके ओपन हो रही है। ये ट्यूब्यूल्स हैं, ये ट्यूब्यूल्स हैं, यहाँ भी ये ट्यूब्यूल्स हैं, ये तीनों फिर ट्यूब्यूल आके यहाँ पर मिल रहे हैं। हर एक के बाद ट्यूब्यूल्स आपको देखने को मिल रहे हैं। हर एक के बाद किसी भी फ्लेम सेल को देखो उसके बाद क्या है? ट्यूब्यूल्स। ये देखो ट्यूब्यूल्स, राइट। हर एक फ्लेम सेल के बाद क्या है? ट्यूब्यूल्स। क्या कह रहे हैं ये लोग? That they lead into tubules that open out by one or more excretory pores. ठीक है, ये ट्यूब्यूल्स की तरफ खुलती हैं और फिर वो ट्यूब्यूल्स कहाँ जाके खुलते हैं? एक्सक्रीटरी पोर्स। अब देखो यहाँ पर आपको एक्सक्रीटरी पोर्स नजर आएंगे। ये देखो, ये देखो excretory pores. See these are the excretory pores. दिख रहे हैं एक्सक्रीटरी पोर्स? ये देखो दिख रहे हैं। अब कर लेते हैं इनकी लेबलिंग, हम लेबलिंग कर लेते हैं। देखो ये जितने भी पिंक कलर से हमने बनाए ये सारे क्या थे? फ्लेम सेल्स। ये सब क्या है? Flame cells. ये येलो कलर में जहां जाके ओपन हो रहे हैं वो वाले ट्यूब्स क्या है? इनके ट्यूब्यूल्स। ये सब क्या है? ये येलो कलर से जो हमने बनाया है these are the tubules. Okay, tubule में ओपन हो रहे हैं। ट्यूब्यूल्स सारे जाके फिर कहां पर ओपन हो रहे हैं? एक्सक्रीटरी पोर में। ठीक है, अब ये एक्सक्रीटरी पोर्स आपस में कैसे कनेक्टेड हैं? बहुत सारे जो पोर्स हैं ये कैसे कनेक्टेड हैं? सारे जो एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल्स हैं ये सारे ट्यूब्यूल्स एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड हैं? एक्सक्रीटरी डक्ट के थ्रू। एक्सक्रीटरी डक्ट के थ्रू सारे ट्यूब्यूल्स आपस में कनेक्टेड हैं। यहां तक बात क्लियर है? एक्सक्रीटरी डक्ट के थ्रू सारे ट्यूब्यूल्स आपस में कनेक्टेड हैं। अब इनके कनेक्टेड होने के बाद यहाँ जो दिख रही है आपको ये क्या किया है इन्होंने? कुछ नहीं, यहाँ से किसी एक फ्लेम सेल को आपको बहुत अच्छे से जूम करके दिखाने की कोशिश की है कि वो कैसी है। देखो ये फ्लेम सेल आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि इसके अंदर भाई बहुत सारे सीलियाज हैं, देखो ऐसे, ठीक है, ये ठीक है, बहुत सारे सीलियाज हैं। ये पूरा का पूरा जो इसके अंदर आपको दिख रहा है ये इसका साइटोप्लाज्म है और यहाँ पर जो आपको बीच में दिख रहा है ये इसका न्यूक्लियस है। बस ये तीन चीजें आपको इसके अंदर दिखाई जा रही है। <clears throat> फ्लेम सेल के अंदर cilia, cytoplasm and nucleus. Okay, cilia, cytoplasm and nucleus, तीन चीजें दिखा रहे हैं। और उनका अरेंजमेंट कैसे दिखाया है भाई कि फ्लेम सेल के बाद वो ओपन होगी जाके कहां पर, ट्यूब्यूल्स में, ट्यूब्यूल्स जाके ओपन होंगे कहां पर, एक्सक्रीटरी पोर्स में। अब ट्यूब्यूल्स आपस में सारे कनेक्टेड कैसे हैं, एक्सक्रीटरी डक्ट के थ्रू। ओके, तो ये सारे कुछ इसकी लेबलिंग्स थी इस डायग्राम को, आई होप आप समझ पाए होंगे। ये जो फ्लेम सेल्स हैं इनसे क्वेश्चंस आते हैं तो इनको भूलना नहीं है। ओके, अब देखो, leading into tubules that open out one or more excretory pores. Excretory matter is ammonia. Excrete कर क्या रहे हैं ये, एक्सक्रीटरी पोर से, एक्सक्रीटरी डक्ट से या फ्लेम सेल से क्या एक्सक्रीट कर रहे हैं? तो the excretory matter is ammonia in aquatic flatworms. ठीक है, जो एक्वेटिक फ्लैटवॉर्म्स होते हैं उनमें अमोनिया होता है excretory matter. The flame cells also bring about osmoregulation. इनकी जो फ्लेम सेल्स हैं ये सिर्फ एक्सक्रीशन ही नहीं, साथ ही साथ ऑस्मोरेगुलेशन की प्रोसेस भी कर रही होती हैं। फ्लेम सेल्स सिर्फ एक्सक्रीशन ही नहीं, ऑस्मोरेगुलेशन भी करके देती हैं भाई। और एक्वेटिक फ्लैटवॉर्म्स में जो एक्सक्रीटरी मैटर होता है वो होता है अमोनिया। ये क्या एक्सक्रीट करते हैं अपनी बॉडी से बाहर? अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। याद रखना, ये जो एक्सक्रीटरी सिस्टम का इनका एक्सप्लेनेशन है ये इंपॉर्टेंट है। ओके, फ्लैटवॉर्म्स के बारे में एक्सक्रीटरी सिस्टम इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ठीक, ये एक बार अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ले लो। आगे बढ़ते हैं। The diagram shows a part of excretory system and a flame cell. चलो यहां तक क्लियर है, <clears throat> यहां तक क्लियर है। नेक्स्ट देखें, यूनिक फीचर्स अब आपको पढ़ने हैं अबाउट द प्लेटीहेल्मिन्थ्स। सी, तो the flatworms have the following unique features like first one, parenchyma filling the space between the body wall and the viscera. जो बॉडी वॉल है और जो बीच बीच में इनके ट्यूब्यूल्स पाए जा रहे हैं, ठीक है, बहुत इरेगुलर सेल्स पाई जा रही हैं, उन सबके बीच का जो स्पेस है उसको कौन फिल करता है? उस स्पेस को फिल करते हैं पैरेन्काइमा। कौन फिल करता है? Parenchyma. Parenchyma filling the space between the body wall and the viscera and then the flame cells for excretion and osmoregulation. ये जो चीजें यहाँ पर पैरेन्काइमा आप सुन रहे हो, पहली बार सुन रहे हो, राइट? यहाँ जो आप पैरेन्काइमा सुन रहे हो पहली बार सुन रहे हो, ये सब इनके यूनिक फीचर्स हैं, राइट? इनके पास पैरेन्काइमा का होना इज यूनिक फीचर। इनके पास एक्सक्रीशन के लिए, ऑस्मोरेगुलेशन के लिए फ्लेम सेल्स का होना इज देयर यूनिक फीचर। इससे पहले आपने सुना था फ्लेम सेल्स? नहीं, यहीं पर सुना ना, इन्हीं के पास सुना ना, तो it is their unique feature. Next आपने इनके पास ऐसा क्या सुना जो इनका यूनिक फीचर हो सकता है? Separate vitelline glands for the production of yolk as the ovaries produce only ova.
ओवरीज जो है वो सिर्फ ओवा को प्रोड्यूस करती हैं, तो यॉक के प्रोडक्शन के लिए अलग से विटलाइन ग्लैंड्स इनके पास पाई जाती हैं, ऐसा भी होता है इनके पास, ठीक है। तो ये कुछ इनके यूनिक फीचर्स हैं। यहाँ पर मैंने एक और डायग्राम यहाँ पर पुट किया हुआ है जिससे आपको क्या होगा समझ आएगा। अभी क्या हो रहा था, आपको सिर्फ फ्लेम सेल्स दिखाई थी, अब आपको पूरी बॉडी दिखाई है। देखो कैसा ये फ्लैट वॉर्म है, इसको इसको ऐसे फोल्ड करके क्यों दिखाया है आपको, ताकि आपको दिखा सकें कि सिंगल एक बिल्कुल पेपर जैसी लेयर है, राइट। अब देखो ये इनका फ्लैट वॉर्म की बॉडी है। अब इस फ्लैट फ्लैट वॉर्म की बॉडी में इस तरीके से रन कर रही है, बायलैटरल सिमेट्री है ना इनके अंदर, बायलैटरल सिमेट्री है ना इनके अंदर, क्यों है? इसीलिए तो है कि जब इसको बिल्कुल एक बिल्कुल एक एक्सिस के अलोंग ऐसे कट करेंगे तो ये दो सिमेट्रिकल, दो सिमिलर हाफ्स में डिवाइड होगा। देखो होगा या नहीं होगा, समझे ना इस बात को। अब इनके अंदर ये जो स्ट्रक्चर पाया जा रहा है और ये जो बीच बीच में फ्लूइड फिल्ड कैविटी पाई जा रही है, ये क्या करेगी, इनके शेप को मेंटेन करके रखेगी। इसको क्या बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोस्केलेटन बोलेंगे। अब ये जो सारी सेल्स यहाँ पर नजर आ रही हैं, इन सेल्स में क्या है, ये जितनी भी सेल्स आपको निकले हुए नजर आ रहे हैं, ये सब क्या है, इनके फ्लेम सेल्स। ये सब जो निकलते हुए दिख रहे हैं आपको, ये सब क्या है, फ्लेम सेल्स हैं। और अंदर जो बीच में पूरा ट्यूब्यूल नजर आ रहा है वो क्या है, एक्सक्रीटरी डक्ट्स है। क्या है ये सारी एक्सक्रीटरी डक्ट्स और कैनाल्स। ये देखो, ये देखो यहाँ पर ये क्या है, एक यहाँ पर सिर्फ किसी एक को दिखा रहे हैं वो आपको, ये देखो किसी एक को ले लिया, ये इसको या इसको, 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 किसी भी एक को अगर उठा के आप देखोगे माइक्रोस्कोप में तो इस तरह का स्ट्रक्चर नजर आ रहा है जिसमें अंदर भरा हुआ है क्या, फ्लूइड, ठीक है, और क्या है उसके पास सीलियाज, और क्या है उसके पास न्यूक्लियस, और पूरी की पूरी ये सेल क्या है, फ्लेम सेल। कहाँ से कनेक्टेड है, एक्सक्रीटरी कैनाल या एक्सक्रीटरी डक्ट्स के थ्रू या फिर ट्यूब्यूल्स के थ्रू कनेक्टेड है। ये पूरा कनेक्शन आपको ब्रांच्ड नेटवर्क नजर आ रहा है, ब्रांचिंग नजर आ रही है, राइट। <clears throat> ये वाला डायग्राम आपको अभी तक आपने फ्लैट वॉर्म के बारे में पढ़ा है, वो सब कुछ क्लियर करने के लिए बहुत ईजी है ये वाला डायग्राम, ठीक है, इसको देख के सब समझ आ जाएगा। चलो नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट पढ़ते हैं यूनिक फीचर्स के बाद एडवांसमेंट ओवर निडेरियंस, ठीक है। निडेरियंस में भाई क्या क्या एडवांसमेंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, तो the flatworms show advancement over the cnidarians in having, flatworms cnidarian से इसलिए ज्यादा एडवांस हैं क्योंकि इनके पास बायलैटरल सिमेट्री है। क्या है इनके पास, बायलैटरल सिमेट्री है। इनका organ system level of organisation है, अभी तक तो सिर्फ टिश्यू था, सिमेट्री भी अभी तक सिर्फ रेडियल थी, अब बायलैटरल आई है। Organ system level of organisation है तो इसलिए ये हायर है। इसके अलावा इनके पास हेड है, इससे पहले वाले ऑर्गेनिजम्स के पास हेड नहीं था, निडेरियंस तक हेड नहीं था, इनके पास हेड है with sense organs at the front end. Front end पर इनकी बॉडी पर हेड है। देखो ये पिछला डायग्राम यहाँ देखो, ये देखो ये क्या है इनका हेड फ्रंट एंड पर, ठीक है, हेड है और उसके अंदर सेंस ऑर्गन्स भी है, ठीक। चलो <clears throat> तो भाई इनके पास हेड है और इससे पहले हेड नहीं था। Okay, this is the advancement. और क्या है उसके अंदर, हेड के अंदर सेंस ऑर्गन्स हैं। यहाँ पर देखो तीन जर्म लेयर्स हैं इनके पास, ट्रिप्लोब्लास्टिक है ये, इससे पहले नहीं थे, डिप्लो थे सब। Muscle layers both in the body wall and the gut wall, body wall में भी और गट वॉल में भी, दोनों में मसल लेयर्स पाई जा रही हैं। इतने फ्लैट वॉर्म के अंदर सब कुछ है, सब कुछ है इनके अंदर। Brain nerve cords, brain and nerve cords भी पाई जाती हैं इनके अंदर। ऑर्गेनाइज्ड एक्सक्रीटरी सिस्टम पाया जाता है, पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है फ्लेम सेल्स वाला पूरा ऑर्गेनाइज्ड है या नहीं, पढ़ा ना अभी तो भाई कंप्लीटली ऑर्गेनाइज्ड एक्सक्रीटरी सिस्टम है इनके पास, ठीक है। गोनोडक्ट्स एंड कॉपुलेटरी ऑर्गन्स भी हैं इनके पास। गोनोडक्ट्स, इससे पहले आपने क्या पढ़ा था पिछले फाइलम में कि गोनाड्स हैं लेकिन गोनोडक्ट्स नहीं है, ठीक है, डक्ट्स नहीं है। ओके, यहाँ पर क्या है इनके पास गोनाड्स भी हैं, गोनोडक्ट्स भी हैं और कॉपुलेटरी ऑर्गन्स भी हैं, जिनके थ्रू ये क्या करते हैं, कॉपुलेट करते हैं टू अपोजिट सेक्स। अब क्या पढ़ना है, एडवांसमेंट हो गया, यूनिक फीचर हो गया। क्या पढ़ते हैं इसके बाद अपन, क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं। सी, तो the phylum Platyhelminthes is divided into three classes. इसको तीन क्लास में डिवाइड किया गया है and the three classes are Turbellaria, Trematoda and Cestoda. ठीक है, Turbellaria, Trematoda and Cestoda, these are the three classes of phylum Platyhelminthes. सबसे पहली क्लास का एग्जांपल आपको दिख रहा होगा डिजेशिया या डुगैसिया, जिस भी तरीके से आप इसको प्रोनाउंसिएट करना चाहो। द प्लानेरियन, सबसे ज्यादा नाम जो फेमस है ना, ये वाला नहीं है, ये है प्लेनेरियन, ठीक है, ये नाम ज्यादा फेमस है। ट्रेमेटोडा के एग्जाम्पल्स में आप देखोगे फैसियोला, भाई बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, फैसियोला द लाइव फ्लूक, ठीक है, Schistosoma the blood fluke, blood fluke, ये उतनी ज्यादा नहीं, लेकिन लाइव फ्लूक आपने सबसे ज्यादा पढ़ा होगा। इसको मैं थोड़ा डिफरेंट कर देती हूँ, स्किस्टोसोमा द ब्लड फ्लूक, और सिस्टो सिस्टोडा में आपकी जो टीनिया द टेप वॉर्म है ना, ये भाई इसको तो इसको तो पिंकी रहने दो, ये दोनों पिंकी पिंकी जो है ना, मतलब आप अगर अगर आप इनमें से चूज करते हो ना अगर ऑप्शंस को, तो these two are very much important, ठीक है, these two, okay, one and two, these two example very much important. Planarian word भी ज्यादा आप सुनने को आपको मिलेगा, ठीक है। प्लानेरियन एक एग्जाम्पल हुआ, Fasciola the liver fluke and Taenia the tape worm, ये दो नाम तो मतलब आप बिल्कुल रट लो दिमाग में। एंड क्रिस्टोसोमा जो ब्लड फ्लूक है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लासेस याद रखना, Turbellaria, Trematoda and Cestoda classes से ये बिलोंग करते हैं तीनों अलग अलग। ओके, अब क्या बचा मैम, कुछ डायग्राम्स और ncert रीडिंग, राइट, ncert के डायग्राम्स और ncert की रीडिंग। चलो फटाफट से देख लेते हैं phylum Platyhelminthes आपका कंप्लीट होने वाला है। They have dorsoventrally flattened body. इनकी बॉडी की अगर बात करें तो डोर्सल वेंट्रल दोनों साइड से कैसी body, flattened body. Hence are called as flatworms. These are mostly endoparasites found in animals including human beings. Human beings को भी अगर इंक्लूड कर लो भाई, सारे एनिमल्स में ये कैसे पाए जाते हैं, ये भाई एंडोपैरासाइट की तरह पाए जाते हैं एनिमल्स के अंदर। <clears throat> ठीक है, एंडोपैरासाइट की तरह ये एनिमल्स के अंदर हमारे सबके अंदर पाए जाते हैं, हमारे अंदर भी है ये वॉर्म, ठीक है, जिसको तुम इतने अच्छे से पढ़ रहे हो ना इतनी देर से, ये हमारे अंदर भी है। Okay, flatworms are bilaterally symmetrical. कैसे होते हैं ये? बायलेटरली सिमेट्रिकल वॉर्म्स होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक और एसिलोमेट एनिमल्स होते हैं। ऑर्गेनाइजेशन ट्रिप्लोब्लास्टिक है पर एसिलोमेट है, सीलोम नहीं है, ठीक है। ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। हुक्स और सकर्स प्रेजेंट होते हैं पैरासिटिक फॉर्म में। ये जो हुक्स एंड सकर्स वाली बात यहाँ निकल कर आ रही है, इसको बहुत अच्छे से मार्क कर लो। इससे रिलेटेड आपको सुपर थर्टी सीरीज में मैंने क्वेश्चंस भी सॉल्व करवाए हैं हुक्स एंड सकर्स से रिलेटेड। जो इनका पैरासिटिक फॉर्म है, ठीक है, ये देखो पैरासाइट की तरह पाए जा रहे हैं ना, उसमें हुक्स एंड सकर्स होते हैं। अगर हुक्स एंड सकर्स नहीं होंगे, इसका मैं कुछ डायग्राम्स बना दूं ऐसे, हुक्स एंड सकर्स का डायग्राम कुछ देखो, ये तो मैंने बॉडी बनाई है, ठीक है, इनका जो हेड होता है वो बनाया है, और फिर इसमें इस तरीके से इनके पास पाए जाते हैं क्या, सकर्स, ठीक है, हुक्स और ये सकर्स, ठीक है, ऐसे साइड से। ये हुक्स एंड सकर्स के थ्रू ही ये क्या कर पाते हैं, जो हेड पे ये हुक्स और सकर्स पाए जा रहे हैं ना, इन्हीं के थ्रू ये क्या कर पाते हैं, जो हमारी इंटेस्टाइन होती है उसमें अपर लेवल पे सरफेस पे उसके क्या कर पाते हैं, ऐसे उसको चिपक जाते हैं उससे, ठीक है, अपनी पूरी ग्रिप बना पाते हैं इन हुक्स एंड सकर्स की हेल्प से ही। यही एक क्वेश्चन आया भी था सुपर थर्टी में कि टेप वॉर्म के पास ऐसे कौन से ऑर्गन्स प्रेजेंट है जिनके थ्रू वो क्या कर पाते हैं, अपनी पकड़ बना पाते हैं और इंटेस्टाइन की अपर लेयर पे क्या कर पाते हैं, ग्रिप होल्ड कर पाते हैं। तो वो इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि इनके पास हुक्स एंड सकर्स दोनों हैं और दोनों की हेल्प से करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हुक या सिर्फ sucker, hooks and sucker both are responsible to provide them the grip. Okay, तो hooks and suckers are present in the parasitic forms. Some of them absorb nutrients. कुछ तो करते हैं क्या ये हुक्स एंड सकर्स के थ्रू जो होस्ट है जिसके ऊपर ये पैरासाइट बन के रह रहे हैं उससे डायरेक्टली पूरा न्यूट्रिशन अब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है, थ्रू देयर बॉडी सरफेस या फिर हुक्स एंड सकर के थ्रू करते हैं। ओके, कुछ डायरेक्टली कर लेते हैं थ्रू देयर बॉडी सरफेस या फिर कुछ क्या करते हैं हुक्स एंड सकर्स के थ्रू न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करते हैं। इस तरह से ये क्या करते हैं, अपना पैरासिटिक फॉर्म दिखाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या पढ़ना है आपको इनके बारे में।
थोड़ा सा ही कुछ और बाकी है, बस ज्यादा नहीं है। See, specialized cells called flame cells help in osmoregulation and excretion. Specialized cells जिन्हें फ्लेम सेल्स कहते हैं, ये इनकी बॉडी में ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन करने में हेल्प करती हैं इन्हें। Sexes are not separate, sexes इनके सेपरेट नहीं होते, ठीक है, इनके सेक्सेस सेपरेट नहीं है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल है, बॉडी के अंदर ही फर्टिलाइजेशन होता है। और डेवलपमेंट इनका कैसा है, कॉपुलेटरी ऑर्गन्स है ना इनके पास, गोनोडक्ट्स भी हैं, तो डक्ट के थ्रू क्या हो जाते हैं, अंदर आ जाते हैं गैमीट्स। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, अंदर होता है। और डेवलपमेंट कैसा होता है, काफी सारी लार्वल स्टेजेस से होते हुए डेवलपमेंट कंप्लीटली हो पाता है। Okay, some members like planaria possess high regeneration capacity. कुछ मेंबर्स जैसे कि अगर प्लेनेरिया की बात करें तो भाई रीजनरेशन कैपेसिटी इनमें बहुत बहुत हाई होती है। रीजनरेशन कैपेसिटी का मतलब आप समझते हो कि अगर बॉडी को कट कर दिया वो फिर से रीजनरेट कर लेगी, फिर कट किया फिर कर लेगी, कहीं से कट गया तो वो फिर से उतना ऑर्गन फिर से अपना रीजनरेट कर लेगी। तो the regeneration capacity is very high in some organisms like planaria. Planaria ही मतलब आप याद कर लो तो बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है और सबसे ज्यादा पूछा भी जाता है। ओके, अब देखो आ, कुछ एग्जाम्पल्स और पूरे phylum Platyhelminthes के, तो Taenia the tape worm and Fasciola the liver fluke. मैंने कहा ही था आपसे, राइट, मैंने कहा ही था आपसे, ये दो एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जो सबसे ज्यादा इसके बारे में पूछे जाने वाले एग्जाम्पल्स हैं। ओके, चलो भाई, तो अब इसका बस डायग्राम देख लेते हैं। जो दो सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले एग्जाम्पल्स हैं उन्हीं का डायग्राम भी देखेंगे, ठीक। सबसे पहले आपको दिख रहा है यहाँ पर टीनिया द टेप वॉर्म और दूसरा आपको दिख रहा है लाइवर फ्लूक। ओके, ये देखो टेप वॉर्म दिख रहा है पूरा टेप की तरह, ऐसी होती है टेप आपकी, एकदम फ्लैट टेप वॉर्म है, देखो एकदम फ्लैट टेप वॉर्म है, बिल्कुल टेप की तरह, बिल्कुल टेप की तरह, ठीक, बिल्कुल टेप जैसी इसकी बॉडी है। This is the tape worm. और ये जो आपको दिख रहा है भाई लाइवर फ्लूक, यहाँ पर आपको दिख रहे हैं क्या, हुक्स एंड सकर्स, ठीक, और ये इसकी पूरी अजीब सी बड़ी अच्छी सी सुंदर सी बॉडी है। ओके, तो ये कुछ डायग्राम्स हो गए आपके, ठीक है, ये कुछ डायग्राम्स हो गए भाई इनकी बॉडी के, बड़े ही फ्लैट से ये वॉर्म्स हैं सारे, फ्लैट वॉर्म्स की कहानी यहाँ पर आपकी खत्म होती है। ओके, तो आज आपने चार फाइलम कंप्लीट कर लिए हैं। इससे पहले हमने कंप्लीट किया कौन कौन सा, पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, टीनोफोरा, आज कंप्लीट हो गया आपका प्लेटीहेल्मिन्थ्स। ओके, अगर कोई भी फाइलम इससे पहले वाले चैप्टर का कोई भी लेक्चर अगर मिस आउट कर दिया है तो आपको पता ही है मैं क्या बोलने वाली हूँ। फटाफट से जाओ अपने फेवरेट चैनल की प्लेलिस्ट पर, यूट्यूब चैनल तो आप एक्सेस कर ही रहे हो, साथ ही अगर आप चाहते हो तो सारे ही लेक्चर्स और कंटेंट आप मिल अवेल कर सकते हो ऐप से भी, ठीक है, प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप आ सकते हो हमारी वेबसाइट पर भी, which is W W W dot magnetbrains dot com, जहां पर ये सारा ही फुल कोर्स कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है एब्सोल्युटली फॉर फ्री। तो भाई E-books and E-Notes भी अवेलेबल हैं, कहाँ से अवेल करना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट से जाओ अवेल कर लो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, take care everyone.